Good morning students. Today we are going to continue our chapter, chapter number 15, Indian Constitution. So so, कल हमने इस चैप्टर में जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो प्रियम्बल है मतलब जो इसका इंट्रोडक्शन पार्ट है कल हमने उसके बारे में पढ़ा था ठीक है? तो जो कॉन्स्टिट्यूशन के जो इंट्रोडक्शन है वो क्या प्रॉमिस करता है कि हमें कोई भी अपना जो थॉट थॉट है ठीक है अपने जो एक्सप्रेशन है वो उसको रखने की हमें लिबर्टी ठीक है हमें स्वतंत्रता हम हम कहीं कोई भी रिलीजन फॉलो कर सकते हैं हमें इक्वलिटी प्रोवाइड करे कराई जाएगी ठीक है? इक्वलिटी दी जाती है और उसको प्रमोट किया जाता है, ठीक है? और हमें जो हमारी इंडिविजुअल डिग्निटी है और जो नेशन की जो यूनिटी है, इंटीग्रिटी है, उसको भी मेंटेन करने का प्रॉमिस करती है, ठीक है? ये आपका सिंपली जो इंट्रोडक्शन पार्ट है वो क्या एक संकल्प है, ठीक है? एक प्रॉमिस है जो मतलब जो हमें हमें हमारे राइट्स हमें प्रोवाइड कराता है, ठीक? Now today's topic is fundamental rights, ठीक है? जो हमारे फंडामेंटल राइट्स होते हैं, जो हमारे मौलिक अधिकार होते हैं, हमें उनके बारे में पढ़ना है, ठीक है? Our constitution has provided six basic rights to every citizen. जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारा संविधान, वो हमें सिक्स बेसिक राइट्स प्रोवाइड कराता है, ठीक है? मतलब वो हर एक सिटीजन को, हर एक नागरिक, भारत के हर एक नागरिक को छः बेसिक जो राइट है, जो हमारा बेसिक अधिकार है, जो मौलिक मूल अधिकार है हमारे छः, वो प्रोवाइड कराता है, ठीक है? Rights literally mean those freedoms which are essential for the good of an individual as well as the community. मतलब राइट्स का क्या मतलब है? जो वो अधिकार जो हमारे फ्रीडम के लिए, ठीक है, हमारे फ्रीडम के लिए ज़रूरी है, मतलब जो हमारी स्वतंत्रता के लिए एक, चाहे वो इंडिविजुअल के लिए हो या फिर एक कम्युनिटी के लिए, ठीक है, ग्रुप ऑफ पीपल्स हो या फिर एक एक इंसान के लिए, वो हमारी स्वतंत्रता के लिए वो ज़रूरी है, ठीक है। मतलब किसी एक इंसान के लिए भी वो राइट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं और वो एक कम्युनिटी के लिए भी, कम्युनिटी या उसकी फ्रीडम, कम्युनिटी या एक इंडिविजुअल की फ्रीडम के लिए वो सिक्स बेसिक राइट सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक। तो अब आपको कौन कौन से फंडामेंटल राइट्स हैं, सिक्स फंडामेंटल राइट्स, आपको उनके बारे में पढ़ना है। तो आपका फर्स्ट है राइट टू इक्वालिटी, ठीक है, मतलब कि समानता का अधिकार, ठीक है, इक्वल होने का अधिकार, मतलब कि सारे लोग इक्वल हैं। All citizens are treated equally and there is no discrimination on the basis of caste, sex, status, religion और रेस।
इस जो इक्वलिटी और राइट टू इक्वलिटी है, इसके अकॉर्डिंग यहाँ के जितने भी सिटीजन्स हैं उनको ये अधिकार दिया जाता है, ठीक है, उनको ये राइट मिलता है कि उनको इक्वली ट्रीट किया जाएगा, ठीक है। मतलब कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, ठीक, किसके बेस पे, चाहे वो कास्ट के बेस पे हो या सेक्स, मेल है फीमेल है, ठीक है, स्टेटस की पुअर है रिच है, रिलीजन मतलब कोई भी रिलीजन के आधार पे या फिर उनके रंग, ठीक है, उसके आधार पे कोई भी भेदभाव नहीं होगा, किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, ठीक है, चाहे वो कास्ट को लेकर हो, सेक्स को लेकर हो, स्टेटस को लेकर हो या रिलीजन को लेकर हो, ठीक है, इनके बेस पे कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, सारे लोग इक्वल हैं, ठीक। Now next fundamental right is right to freedom, ठीक है, अब स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है, फ्रीडम मतलब स्वतंत्रता, ठीक, अब उसका अधिकार क्या कहता है, अब people living in India have the freedom of speech and expression. जो जो लोग इंडिया में रहते हैं, ठीक है, भारत में जो रहते हैं, उनको ये अधिकार है, उनको ये फ्रीडम है कि वो कुछ भी कोई भी स्पीच मतलब कुछ भी अपने थॉट जो उनके एक्सप्रेशन, जो उनके थॉट्स हैं, वो उनको एक स्वतंत्रता पूर्वक मतलब रख सकते हैं, ठीक है, अपनी बात वो कह सकते हैं। Freedom to practice any religion, और उनको ये भी फ्रीडम है कि वो कोई भी रिलीजन को फॉलो करें, ठीक है। Freedom to move freely and live in any part of the country, और यहाँ के लोगों को ये भी फ्रीडम है कि वो कहीं भी रह सकते हैं, ठीक है, कहीं भी घूम सकते हैं, इंडिया के किसी भी कोने में घूम सकते हैं आराम से, ठीक है, फ्रीली, और वो इंडिया के किसी भी पार्ट में रह सकते हैं। And freedom to practice any profession, trade और ऑक्यूपेशन, और उनको ये भी फ्रीडम है कि वो कोई भी प्रोफेशन अपना चूज़ कर सकते हैं, ठीक है, कोई भी काम कर सकते हैं, किसी भी तरह का ऑक्यूपेशन या प्रोफेशन अपना चुन सकते हैं। Now next fundamental right is cultural and educational right, ठीक है, जो हम जो हमारी शिक्षा, एजुकेशन मतलब शिक्षा का अधिकार, कल्चरल मतलब सांस्कृतिक, ठीक है। As India is a country of many languages, religions and cultures, people are given the right to follow their own culture and language and run educational institution. इस फंडामेंटल राइट के अकॉर्डिंग जो इंडिया के लोग हैं, इंडिया में क्या है, बहुत सारी लैंग्वेज हैं, बहुत सारे रिलीजन हैं, कल्चर्स हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ बहुत सारे लोग, बहुत सारे अलग-अलग रिलीजन और अलग-अलग लैंग्वेज बोलने वाले लोग रहते हैं, ठीक है। तो जब यहाँ पे बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं, बहुत सारे रिलीजन हैं, बहुत सारे कल्चर हैं, तो यहाँ के लोगों को ये फ्रीडम है कि वो कोई भी लैंग्वेज बोल सकते हैं, ठीक है, वो अपना कल्चर खुद चूज़ कर सकते हैं और वो कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को रन कर, कर सकते हैं। जैसे कोई भी मतलब कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट चला सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आ, कि सिर्फ एक ही रिलीजन के लोग या इस लैंग्वेज या एक पर्टिकुलर लैंग्वेज बोलने वाले लोग ही एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन चला सकते हैं या सिर्फ आ, ये अपनी लैंग्वेज बोल सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है, मतलब कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट चला सकता है, ठीक है, और कोई भी कोई भी कल्चर चूज़ कर सकता है, कोई भी लैंग्वेज बोल सकता है, अपना खुद की लैंग्वेज, अपनी खुद का कल्चर फॉलो कर सकता है। Right to freedom of religion, the मतलब हम कोई भी uh, हमें ये फ्रीडम है कि हम कोई भी रिलीजन फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। The citizens have the right to follow any religion of their own choice. यहाँ के जो सिटीजन्स हैं, यहाँ के जो लोग हैं नागरिक, वो उनको ये फ्रीडम है कि वो कोई भी रिलीजन फॉलो कर सकते हैं जो उनको अच्छा लगे, ठीक है, वो अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी रिलीजन फॉलो कर सकते हैं। Now next fundamental right is right against exploitation, ठीक है, जो शोषण के विरुद्ध हमें जो अधिकार मिला है। Exploitation of women, slavery, child labour and low wages are considered as offences in our country. जो वुमेन्स का शोषण, ठीक है, और दास प्रथा, चाइल्ड लेबर जो बच्चों से काम कराया जाता है, ठीक है, और लो वेजेस या फिर उनको काम ज़्यादा कराया जा रहा है और वेतन उनसे कम लिया जा रहा है, मतलब उनको लो वेजेस मतलब उनको सैलरी कम दी जा रही है, ठीक है। तो ये सब ये सब किस में आते हैं, ये सब कंसीडर किए जाते हैं कि अप, हमारी कंट्री में एक अपराध, ठीक है, ये सब अपराध के तौर पे मतलब एक ऑफेंस इलीगल, ठीक है, इसको ऑफेंस माना जाता है हमारी कंट्री में, ठीक है, चाहे वो वुमेन का एक्सप्लॉयटेशन हो, चाहे वो किसी किसी को अपना गुलाम बनाना हो, या चाइल्ड लेबर, लो वेजेस, ये सब हमारी कंट्री में अपराध माना जाता है, ठीक है, और इसको मतलब considered as offences in our country. So next is right to constitutional remedies, मतलब जो संवैधानिक जो हमारे राइट्स हैं उनका उपचार। This allow Indian citizen to fight for their rights, मतलब इस इस राइट के अकॉर्डिंग मतलब जो भी इंडियंस हैं उन उनको ये अधिकार मिलता है या उनको ये राइट मिलता है कि वो अपने राइट के लिए फाइट कर सकते हैं, मतलब वो अपने अधिकारों के लिए फाइट कर सकते हैं, अपने अधिकारों के लिए बोल सकते हैं, ठीक है।